हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम कक्षा 10 के स्टूडेंट हो या 12 के स्टूडेंट हो, जिनको बोर्ड का एग्ज़ाम 2023 में देना है, वह कभी भी बोर्ड परीक्षा में 2023 में भूल कर भी यह गलती ना करें फ्रेंड्स। तो आपको कौन सी गलतियाँ नहीं करनी है उसके बारे में बताएंगे, ठीक है फ्रेंड्स। देखिए, आपको पहले नंबर पर बताते हैं कि वीडियो जो आज अपलोड किया जा रहा है, इस वीडियो को आप अंत तक जरूर देखिएगा, जिससे आपके मन में किसी प्रकार का डाउट होगा तो सभी डाउट क्लियर हो जाएंगे। फ्रेंड्स, सभी स्टूडेंट 95% यदि इस वीडियो को देखते हैं और वीडियो को देखने के बाद जितने भी पॉइंट बताएंगे आपको, वह यदि उस पॉइंट को ध्यान देते हैं तो आप बोर्ड के एग्ज़ाम में 95 से 97% तक आपका पक्का आएगा, ठीक है। पेपर देने से पहले जो आज वीडियो उसको आप ज़रूर देखिए कि कौन-कौन सा पॉइंट आपको बताएंगे। देखिए फ्रेंड्स, आपके सामने पहला पॉइंट है जिस पे हम चर्चा करेंगे कि board prikaksha me kya leke jana hai। यानी कि फ्रेंड्स, जब आप बोर्ड का एग्ज़ाम देने जा रहे हैं तो आपके कौन-कौन से उपकरण लेके जाना है और आपके पास क्या चीज़ होना चाहिए। दूसरा पॉइंट पे बात करेंगे कि ये पांच गलतियां आपको कभी नहीं करना है। यदि ये पांच गलतियां यदि आप कर जाते हैं तो आपकी कापी बोर्ड के एग्जाम में चेक नहीं होगा, ठीक है। आपका अगला नंबर के पॉइंट पे हम बात करेंगे कि कॉपी में जो पैसा आप लोग चिपकाते हैं, कई स्टूडेंट होते हैं पैसा लगा देते हैं, तो वो छात्र क्या पास होंगे, इस पे हम बात करेंगे कि यदि आप पैसा लगाएंगे तो आप पैसा लगा के भी पास हो सकते हैं या नहीं हो सकते हैं, ठीक है। अगला नंबर का पॉइंट रहेगा आपका कि कॉपी में अनाप शनाप जो बातें लिखते हैं उसको देख कर स्टूडेंट पास हो सकते हैं या नहीं पास हो सकते हैं, ठीक है। अगला नंबर का पॉइंट पर चर्चा करेंगे आज हम, और सभी डाउट देखिए फ्रेंड्स, जितने पॉइंट बता रहे हैं सभी डाउट आज क्लियर हो जाएगा। कॉपी में प्रश्न लिखकर छोड़ने पर क्या छात्रों को नंबर मिलता है या नहीं मिलता है, ठीक है, इस पे बात बताएंगे आप। फिर अगला पॉइंट रहेगा कि प्रश्न पत्र को हल करने का सही तरीका आपके पास क्या होना चाहिए, जिससे आप प्रश्न को यदि सही तरीका से लिखते हैं तो आपको पूरे का पूरे नंबर मिलता है, ठीक है। तो चलिए पहले पॉइंट को देखते हैं यहाँ पे फ्रेंड्स हम। देखिए फ्रेंड्स, पहले पहले पॉइंट पे बात करते हैं यहाँ पे हम कि board prikaksha me kya leke आपको जाना है, ठीक है। तो देखिए क्या क्या लेके जाना होगा, ये आपके पास एकदम बोर्ड एग्जाम देने जा रहे हैं तो नेसेसरी आपके पास होना चाहिए। पहला क्या होना चाहिए, प्रवेश पत्र, यानी जो आपका प्रवेश पत्र होगा आपके पास जरूरी है वो होना चाहिए। दूसरे नंबर पर होता है आधार कार्ड ले लीजिए आप, आधार कार्ड के अलावा कोई भी पहचान पत्र है तो ज़रूर आप ले लीजिएगा, ठीक है। इसके अलावा नीला पेन, काला पेन, तो नीला पेन कम से कम दो या तीन पेन ले लीजिएगा, ठीक है। और काला पेन, और काला पेन की जगह पे आप स्केच भी ले सकते हैं, कम से कम एक या दो स्केच या काला पेन आपके पास होना चाहिए। तो इतना उपकरण आपको लेके जाना है। फ्रेंड्स, इसके अलावा जिस पेपर में आपको चित्र बनाना होगा वहाँ पे आप पेंसिल, रबड़, कटर, ठीक है, ले लीजिएगा, ठीक है। तो आपके पास बोर्ड परीक्षा यदि देने जा रहे हैं तो आपके पास ये चार चीज़ जो है आपके पास नेसेसरी है कि ये होना चाहिए, ठीक है। तो प्रश्न पत्र ले लीजिएगा, आधार कार्ड ले लीजिए, नीला पेन, काला पेन या स्केच, इसमें से सभी उपकरण आपके पास होना चाहिए, ठीक है। तो अब दूसरे पॉइंट पे बात करते हैं फ्रेंड्स। दूसरा पॉइंट आपके सामने ये है, देखिए यहाँ पे बता देते हैं कि दूसरा पॉइंट क्या है आपका कि पांच गलतियां करने पर कॉपी आपका चेक नहीं होगा। फ्रेंड्स, इस पांचों गलतियों में से यदि एक पॉइंट भी आप बोर्ड के पेपर में मिस्टेक कर जाते हैं तो आपकी जो कॉपी होगा चेक नहीं होगा। तो इन सभी जो पॉइंट बताएंगे इसको आप ध्यान से देखिए, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स, पहला पॉइंट है कि रोल नंबर, यानी कि आपको जो रोल नंबर होगा, कॉपी होगा, उस पर आप ध्यान से रोल नंबर भरिएगा, ठीक है। फिर दूसरे नंबर पर होता है कॉपी कोड। देखिए फ्रेंड्स, जो कॉपी कोड है, देखिए इसी प्रकार जो प्रश्न पत्र है ना, देखिए यहाँ पे जो ये प्रश्न पत्र आपका है 824 बी वाई लिखा है, तो इसी प्रकार से आपके कॉपी पे एक कोड होता है, उस कोड को आपको लिखना पड़ता है, ठीक है। तो ये कॉपी कोड आप लोग को लिख लीजिएगा, ठीक है, ये लिखना एकदम ध्यान से लिखिएगा। तीसरे नंबर है प्रश्न पत्र कोड, यानी प्रश्न पत्र जो कोड होगा, देखिए यहाँ पे प्रश्न पत्र जो कोड होगा, देखिए प्रश्न पत्र कोड का मतलब जैसे इस प्रकार का आपका आ, का प्रश्न पत्र मिलेगा, ठीक है। इस पे जो 825 बी वाई है तो इसको आपको सी मतलब कि लिखना पड़ेगा, ठीक है। ये आप प्रश्न पत्र कोड को जैसे लिखा है 825 कोष्टक में बी वाई है, तो इसी प्रकार 825 कोष्टक में बी वाई लिखिएगा, ठीक है। प्रश्न ये भूलिएगा मत, यदि आप भूल जाएंगे तो आपका कॉपी चेक नहीं होगा। चौथे नंबर है कि ओ एम आर सीट जो मिलेगा, देखिए फ्रेंड्स इस साल आपको 20 बहुविकल्पीय प्रश्न मिलेगा हल करने के लिए, उसे ओ एम आर शीट पे हल करना है। तो देखिए ओ एम आर शीट भरते समय आप काला पेन का प्रयोग कीजिएगा, ठीक है, और अच्छी प्रकार से उसे आप रंगिएगा। इसमें आप गलती थोड़ा भी कर देंगे तो आपका ये ओ एम आर सीट जो है चेक नहीं होगा, ठीक है, जिससे आपको नंबर नहीं मिलेगा। फिर लास्ट पॉइंट, ये तो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है कि आपको सिग्नेचर कॉपी पे हो, ठीक है, या प्रश्न पत्र पे हो, या फिर जो आप जो अध्यापक होंगे आपको सिग्नेचर का करवाएंगे, ठीक है। तो सिग्नेचर करना आप भूलिएगा मत, यदि सिग्नेचर करना आप भूल जाते हैं तो आपको वहाँ पर अनुपस्थित माना जाएगा, अर्थात आप पेपर में अनुपस्थित दिखाया जाएगा, ठीक है, जिससे आपका कॉपी चेक नहीं होगा, ठीक है। चलिए अगले पॉइंट पे बात करते हैं। आपके सामने अगला पॉइंट है कि कॉपी में पैसा चिपकाने से छात्र पास हो रहे हैं। देखिए फ्रेंड्स, ये एकदम गलत बात है। पहले देखिए स्टूडेंट थे कि पैसा लगा देते थे वो पास हो जाते थे। देखिए अब सिस्टम क्या हो गया है कि अब सीसी कैमरा के सामने आपको क्या करना है कि कापी आपका चेक होगा, ठीक है। सीसी कैमरा सामने जब चेक होगा तो उसमें पैसा लगाए रहे हैं या कुछ भी लगा रहे हैं, इसका आपको कोई फ़ायदा नहीं मिलेगा, ठीक है। तो आपसे निवेदन है कि आप कापी जो मिलेगा तो उसमें आप प्रश्न पत्र जो रहेगा, जो उत्तर पुस्तिका रहेगा, उसमें आप सौ रुपया, दो सौ रुपया, पाँच सौ रुपया इसका प्रयोग मत कीजिएगा, आपका पैसा बेकार जाएगा, ठीक है। आपको इस पे नंबर नहीं मिलता है पैसा डालने पर, ठीक है। तो इस पॉइंट को ध्यान दीजिएगा कि ये करने से आपको कोई नंबर का बेनिफिट नहीं होगा। चलिए अगले पॉइंट को बात करते हैं और अगले पॉइंट को देखते हैं फ्रेंड्स। यहाँ पे देखिए अगला पॉइंट, पहले इस पॉइंट को देख लीजिए कि कॉपी में प्रश्न लिखने, लिखकर छोड़ने पर क्या छात्र को नंबर मिलेगा। देखिए फ्रेंड्स, इस पे कॉपी में प्रश्न यदि आप लिख के खाली आ जाते हैं, आपको उसका आंसर नहीं पता है, खाली प्रश्न उतार के चले आते हैं, तो इस पे एक नंबर भी नहीं, एग्जामिनर जो होता है एक नंबर भी आपको नहीं देगा। तो आपको करना क्या है फ्रेंड्स, कॉपी में प्रश्न को जब लिखते हैं तो प्रश्न को लिखने के बाद उसके बारे में, ठीक है, जो प्रश्न लिखा है उसी प्रश्न को हेडिंग बना लीजिए। हेडिंग बनाने के बाद उसके बारे में चार लाइन पाँच लाइन लिख देंगे तो लिखने के बाद आपको एग्जामिनर एक या आधा नंबर या दो नंबर दे सकता है, ठीक है। लेकिन खाली सिर्फ प्रश्न, प्रश्न लिखने का मतलब क्या है फ्रेंड्स, देखिए आपको इसमें बताते हैं, जैसे 2022 का जैसे यहाँ सामाजिक विज्ञान का पेपर है, इसमें आपको समझाते हैं कि इसका मतलब, कहने का मतलब क्या है कि देखिए जैसे मान लीजिए अति लघु उत्तरीय प्रश्न है, जय तो आप सेम टू सेम यही लिख के चले आएंगे तो नंबर नहीं मिलेगा। तो आप उसको क्या करना है कि भारत के किन्हीं दो पड़ोसी देशों के नाम है, तो यहाँ पे हेडिंग डाल दिए भारत के किन्हीं दो पड़ोसी देशों के नाम। तो आप देश है तो देश, कोई देश का नाम लिख लीजिए, जैसे आप पाकिस्तान लिख दीजिए, चीन लिख दीजिए, बांग्लादेश लिख दीजिए, श्रीलंका लिख दीजिए, इस तरह नेपाल, भूटान, इस तरह लिख देंगे आप एक आध दो नाम, तो उसमें से आपको नंबर मिल सकता है। लेकिन सिर्फ यही उतार के सेम टू सेम आएंगे तो नहीं मिलेगा। अब इसी को हेडिंग बना लेंगे ना कि भारत के किन्हीं दो पड़ोसी देशों के नाम, इतना लिखेंगे। लिखने के बाद इसके बारे में का दो देश का नाम इधर उधर जो आ रहा है आपको उस समय याद आ रहा है वही लिख के चले आएंगे, तभी नंबर मिलेगा। सिर्फ प्रश्न पत्र, ये प्रश्न उतारने के बाद नंबर नहीं मिलता है, इस बात का आप ध्यान दीजिएगा, ठीक है। अब देखिए अगला पॉइंट है, ठीक है, बहुत कॉपी में देखने को मिलता है कि कॉपी में अनाप शनाप बातें लिखना है। देखिए फ्रेंड्स, कितने दोस्त ये होते हैं, फ्रेंड ये होते हैं कि वो क्या नाम उसके बारे में नहीं कुछ पता है तो हेडिंग कुछ डाल देंगे, फिर उसमें टीचर को गाली या किसी को गाना, किसी को गाली गाना उसमें जो होगा भोजपुरी गाना या कोई हिंदी गाना उसमें गाते रहते हैं। तो फ्रेंड्स इस पर एक भी नंबर नहीं होता। कभी-कभी तो स्टूडेंट क्या होता है कि कॉपी में अपना लव स्टोरी, प्रेम कथा उसमें छाप देते हैं पूरा। तो फ्रेंड्स इन सभी बातों पे एक नंबर भी नहीं मिलेगा, ठीक है, इसको ध्यान दीजिएगा। ये आपको जो पढ़ें उसी के बारे में लिखना है, इस सब गलत बातों को आपको निगलेक्ट करना है। यदि आप इन सभी को लिखते हैं तो आपको एक भी नंबर नहीं मिलेगा, ठीक है।
अब देखिए फ्रेंड्स, आपको अगला पॉइंट बताते हैं कि प्रश्न पत्र को हल करने का सही तरीका आपके पास क्या होना चाहिए, आप प्रश्न पत्र को कैसे हल कर सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स, प्रश्न पत्र को यदि आपको हल करना है तो इसमें से जैसे आपको प्रश्न पत्र देता दे देगा कि प्रश्न एक, प्रश्न दो, प्रश्न तीन, तो इसमें से जैसे आप वरीयता दे सकते हैं। इसमें से वरीयता देने का मतलब ये होता है कि जैसे मान लीजिए कि आप प्रश्न नंबर एक पढ़ें, प्रश्न नंबर दो पढ़े, प्रश्न नंबर तीन, हमको प्रश्न नंबर क्या आ रहा है कि तीन आ रहा है, इसके अलावा ये नहीं आ रहा है, तो आप पहले प्रश्न नंबर तीन को ही पहले पेज पे हल कीजिएगा और साफ सुथरा लिखिएगा। आपको ज़्यादा काट पीट पहले पेज पे नहीं करना। यदि काट पीट करते हैं तो एग्जामिनर जो जो होता है उसके दिमाग में आपके जो प्रश्न पत्र रहेगा, उत्तर पुस्तिका रहेगा, उसका गलत इमेज बन जाता है कि इस स्टूडेंट को कुछ नहीं आ रहा। लेकिन आप जिस प्रश्न का आंसर आपको अच्छे प्रकार से आता है उसको पहले पेज पे लिख के आते हैं। यदि राइटिंग सही है, ज़्यादा काट पीट नहीं किए हैं, तो उसमें आपका इमेज जो होता है उत्तर पुस्तिका का अच्छा बन जाता है। और वो क्या करता है कि यदि कहीं बीच में गलती भी लिखे हैं तो वो सोचता है कि नहीं, ये क्या है, आपका सही प्रश्न है, सही उत्तर दिया गया है, तो इसका सही जवाब मतलब नंबर देते हुए आगे बढ़ जाता है। ठीक है, तो जिस प्रश्न का आंसर, यदि आपको जितने भी प्रश्न दिए हैं सभी प्रश्नों को पढ़ लीजिए बढ़िया से, जिसका आंसर आपको पहले आ रहा है उसी को पहले पेज पे लिखिए ना, कोई ज़रूरी नहीं कि आपको क्रम से करना रहता है। ठीक है, क्रम से नहीं करना रहता है, जिसका आंसर पहले पता है उसी को आप पहले पेज पे उसका आंसर लिखिए। ठीक है फ्रेंड, ठीक है फ्रेंड्स, तो देखिए फ्रेंड्स, जितने भी आपके मन में डाउट थे कि आपको स्कूल में क्या लेके जाना है, कॉपी कैसे लिखना है, किन बातों का ध्यान देना है, इन सभी बातों को हम यहाँ पे क्लियर कर दिए। फ्रेंड्स, यदि अब इसके अलावा भी आपके मन में किसी प्रकार का डाउट होता है तो आप कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, हम उस पर भी आपको वीडियो बना के समझा देंगे कि आप एग्ज़ाम में कैसे उपस्थित हों, कैसे लिखें। ठीक है, तो फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।